UPSC अकसर मैपिंग के उपर questions पुछती है तो हम देखेंगे Black Sea उसके surrounding में जो countries है और उसके surrounding में जो seas है उसके बारे में अगर हम देखते है Black Sea के North में आता है Sea of Azov और Black Sea में थोड़ा नीचे होके South में जो Sea of Marmara है और उसके South में आता है Aegean Sea तो अगर हम chronology देखेंगे तो हमें यहाँ पे North to South देखता है Sea of Azov, Black Sea, Sea of Marmara and Aegean Sea अगर हम देखते है Black Sea के surroundings country कौन कौन सी है तो हमें यहाँ पे देखता है तुर्की, बुलगेरिया, रोमानिया, यूकरेन, रशिया और जोर्जिया इसे याद रखने के लिए हम T burger का यूज़ कर सकते है T मिन्स तुर्की, B मिन्स बलगेरिया, U मिन्स यूकरेन, R मिन्स रशिया, G मिन्स जोर्जिया and R मिन्स रोमानिया तो I hope आपको Black Sea के surrounding seas और Black Sea के surrounding countries के बारे में यहाँ पे information मिली होगी तो all the best for your upcoming UPSC Prelim examination